बिहार में गोपाल गंज उप्चनाओ के रिजल्ट कहीं न कहीं चर्चा का विशय बने हुए हैं आखिरकार हुआ क्या क्या सबक मिल रहा है इन सारी चीजों पर बात्चीत करने के लिए हमारे साथ इम्रान प्रताप गड़ी जी है आईए उनीचे बात करते हैं इम्रान जी इस्टेशन में आपका स्वागत है यह बताईए कि गोपाल गंज में जो हुआ क्या गुजरात में भी दोरा जाएगा गोपाल गंज में जो हुआ वह कोई इतना अब प्रत्याशित नहीं है पिछली बार भी वह सीट भाजपा के पास थी इस बार भी भाजपा जीती लेकि होता महागडबंदन और तो पिर क्या प्रशन आपका यहीं होता कि जो भीहार में हुआ ओने जा रहा है तब आपका प्रशन यह नहीं होता इस लिए इस प्रशन का उस प्रश्न से कोई मतलब नहीं है इम और चीज जब उठती है जब इसकी हम बात कर थे गोपाल गंज की तो खास तोर पर जो सामने आ रहा है उसमें बहुत से लोग कह रहे हैं OEC और BSP कहीं न कहीं बी टीम के तोर पर काम कर रहे हैं क्या कहेंगे देखिए सिर्फ गोपाल गंज नहीं बहुत सारे चुनाओ इस बात के गवाँ हैं कि बहुजन समाज पार्टी ने पूरी तरह से भाजपा को सहयोग किया है OEC के चुनाओ लड़ने का जो पैटर्न है वो भी भाजपा के लिए फायदेमन साबित हो रहा है यह एक सच्चा ही है लेकिन मैं गोपाल गंज में फिर से कह रहा हूं वहां OEC को ओट नहीं मिला है वहां हिना शहाब समर्थकों का ओट कहीं ना कहीं महागडबंधन के प्रत्याशियों तक नहीं आया है जो जमीनी फैक्टर है वो यह मनोजहा जो आरजएडी के नेता है उनका कहना है कि महागडबंधन को बैट कर सोचना पड़ेगा इस पर क्या कहेंगे ने जब प्रधान को जी अगर यह कह रहे है कि हमें सोचना पड़ेगा तो हम तो यह कह रहे हैं कि हमें और जमीन पो उतर के काम करना चाहिए हमें और गहराई के साथ एक सीट का की मॉनिटरिंग करनी चाहिए 2008 आराम से लाए जा सकते थे मेरा अपना मानना है कि गोपाल गंज जीता जा सकता चूक हुई थोड़ी सी कसर बाकी रह गई एक और चीज उठती है अगर हम गुजरात की बात करें तो गुजरात में ओएसी साब भी अपने सतर से ज्यादा सीटों पे लड़ने का एलान कर चुके हैं तो गुजरात में असल मुकाबला किसकी की बीच होगा पूरे पे क्यों लड़ें उनसे पूचे कि तेलंगाना में 8 सीट पर क्यों लड़ते हैं 119 पर क्यों लड़ते पूरे पर क्यों लड़ते पूरे लड़ें ना लोगतंत्र का परव है हिस्सा लें सब लड़ें सिर्फ साथ और सतर पर लड़ने की क्या ज़रूत है सब लड़ें खुलके साथ कांग्रेस कि एगर हम बात करें गार DC आखरी सवाल है कि जीत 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 रह गई तो यह देखते हैं कि कहे जुझान ने कर पाएंगे और ज्सक्रश का ओट यह जूट है और वो जानता है कि जो कसर पिछली बार बाकी रह गई थी उसे इस बार छोड़ना नहीं है और मौजूदा दौर में मुद्रा पोर्ट पर जो तमाम मादक पदार्थ पकड़े गए या फिर मोर्वी की घटना हो पेपर लीख हो महंगाई हो इन सारे मुद्दों ने प्रधान मंत्री जी को परिशान कर रखा है पूरी भाजपा परिशान है गुजरात हिमांचल प्रदेश दोनों राज्यों में कॉंग्रेस बहुत शांदार प्रदोशन करने जा रहे हैं आपका धेशा धन्यवाद धन्यवाद यहां पर आप समझे कि जो राजनीत है उसका ख झाल प्रदेश झाल प्रदेशन कर रहे हैं आपका धन्यवाद प्रदेश प्रदेशान प्रदेश communist कर दो जाका खорा धन्यवाद कर दो हई ज जो तो है कि जो …